जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय माँ chanderbadni। chanderbadni bhakti ras channel में आप सभी का स्वागत है, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। माँ भगवती आदिशक्ति का आशीर्वाद आप सभी के ऊपर बना रहे, यही माँ भगवती के चरणों में कामना है। तो आप हमारे इस dainik rashifal के वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और अपने mesh rashi से लेके मीन राशि के जातकों का आज जो है 29 दिसंबर 2022 का दिन कैसा रहेगा यह हम आपको जानकारी अवगत कराएंगे। प्रतिदिन के dainik rashifal जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और वीडियो को जो है अंतिम तक अवश्य देखें। अब सर्वप्रथम बात करेंगे हम आज के पंचांग का। 29 दिसंबर 2022 जो है, उनतीस दिसंबर 2022 का जो पंचांग है उस पंचांग के बारे में जानकारी आपको देते हैं। तो 29 दिसंबर 2022 दिन जो है आज गुरुवार का दिन है। तिथि जो है सप्तमी तिथि है जो सात बज के उनतीस मिनट तक रहेगी। नक्षत्र जो है पूर्व भाद्रपदा है जो ग्यारह बज के चवालीस मिनट तक रहेगा। करण जो है गर है जो सात बज के सत्तावन मिनट तक प्रातःकालीन, उसके बाद जो है वणिज कर लगेगा। और आज जो है उसके बाद जो है पक्ष है शुक्ल पक्ष है, योग व्यतिपात है, दिन जो है गुरुवार है और सूर्योदय जो है सात बज के बारह मिनट पे होंगे और सूर्य अस्त जो है पाँच बज के बत्तीस मिनट पे होगा। चंद्र जो राशि जो है मीन होगी और चंद्रोदय जो है ग्यारह बज के छप्पन मिनट पे और चंद्रास्त जो है वह जो है चौबीस बज के सात बारह बज के सात मिनट पे होगा। शक संवत जो है वह उन्नीस सौ चवालीस है, विक्रम संवत जो है बीस सौ उनासी है और महीना जो है पूस का महीना है। और जो आज का अशुभ मुहूर्त है, जो अशुभ मुहूर्त है उसके बारे में भी थोड़ा सा बात करते हैं। आज का जो राहु काल है वह एक बज के चालीस मिनट से लेकर के और दो बज के अट्ठावन मिनट तक होने वाला है। तो राहु काल में कोई भी अशुभ कार्य आपको नहीं करना है। अब हम बात करेंगे आज के शुभ मुहूर्त के। आज का जो शुभ मुहूर्त है उस मुहूर्त में के बारे में हम चर्चा करेंगे। शुभ मुहूर्त जो है आज का वह उस शुभ मुहूर्त के बारे में अभिजीत जो मुहूर्त है, जब हमें शुभ कार्य करना है तो अभिजीत मुहूर्त की हम चर्चा करते हैं। तो अभिजीत मुहूर्त जो है आज बारह बज के दो मिनट से लेकर के और बारह बज के तैंतालीस मिनट तक रहेगा। तो यह अभिजीत मुहूर्त में ही जो भी आपको शुभ कार्य करने हैं, जो भी आपको व्यापार संबंधित जिससे आपको अधिक फायदा उठाना होगा, तो उसमें अभिजीत मुहूर्त में आपको वह शुभ कार्य करना है। तो यह आज के पंचांग के बारे में आपको जानकारी दी। अब हम चलते हैं mesh rashi से लेके मीन राशि के जातकों का जो dainik rashifal है उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो सर्वप्रथम mesh rashi के जातकों के बारे में चर्चा करते हैं। तो mesh rashi के जातकों के बारे में चर्चा करने से पहले आप सभी से ही विनती है कि आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग हमसे जुड़ सकें। और जो भी आज हमारे इस वीडियो में पहली बार जुड़े हैं वह हमारे chanderbadni bhakti ras page को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अब बात करेंगे mesh rashi के जातकों की।
तो सर्वप्रथम बात करेंगे mesh rashi के जातकों की। mesh rashi के जातकों का 29 दिसंबर 2022 का दिन कैसा रहेगा? तो आपकी जी तोड़ मेहनत और परिवार का सहयोग इच्छित परिणाम देने में कामयाब रहेंगे, लेकिन तरक्की की रफ्तार बरकरार रखने के लिए मेहनत जो है इसी तरह जारी रखें। आर्थिक जीवन की स्थिति आज अच्छी नहीं कही जा सकती है। आज आपको बचत करने में मुश्किलें आ सकती है। ऐसे कामों में सहभागिता करने के लिए समय अच्छा है जिसमें युवा लोग जुड़े हों। रोमांस के लिहाज से रोमांचक दिन है। शाम के लिए कोई खास योजना बनाएं और जितना हो सके उसे उतना रोमानी बनाने की कोशिश करें। आपको पता लग सकता है कि आपके बॉस जो है आपसे इतने रूखेपन से क्यों बात करते हैं, वजह जानकर आपको वाकई तसल्ली होगी। किसी पार्क में घूमते समय आज आपकी मुलाकात किसी ऐसे शख्स से हो सकती है जिससे अतीत में आपके मतभेद थे। आज आपके वैवाहिक जीवन में सबसे अच्छे दिनों में से एक या अच्छा दिन हो सकता है। अब आज का उपाय क्या करना है आपको कि आपने लंगड़े अपाहिज व्यक्ति की सेवा करने करनी है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति जो है सुदृढ़ होगी। बात करेंगे वृष राशि के जातकों की, तो वृष राशि के जितने भी जातक हैं, विश्वास कीजिए कि खुद विश्वास कीजिए कि खुद पर यकीन ही बहादुरी की असली जो है परख है, क्योंकि इसी के बल पर आप लंबे वक्त से चली आ रही बीमारी से निजात पा सकते हैं। दिन के दूसरे हिस्से में आर्थिक तौर पर फायदा होगा। आपको बच्चों या खुद से कम अनुभवी लोगों के साथ धैर्य से काम लेने की ज़रूरत है। एक तरफा लगाव आपके लिए सिर्फ दिल तोड़ने का काम करेगा। पेशेवर तौर पर अपने अच्छे काम की पहचान आपको मिल सकती है। लोगों के साथ बात करने में आज आप अपना बहुमूल्य समय बर्बाद कर सकते हैं। आपको ऐसा करने से बचना चाहिए। जीवन साथी के खराब व्यवहार का नकारात्मक असर आपके ऊपर पड़ सकता है। आज का उपाय क्या करें कि 9 वर्ष से कम उम्र की कन्याओं को भोजन कराने से आपका स्वास्थ्य अच्छा हो सकता है। mithun rashi के जातकों की बात करेंगे तो mithun rashi के जातक यह हंसी की चमक से उजला दिन है, जब ज़्यादातर चीज़ें आपके मन के मुताबिक होंगी। नया आर्थिक करार अंतिम रूप लेगा और धन आपकी तरफ आएगा। ऐसा कोई जिसे आप जानते हैं आर्थिक मामलों की ज़रूरत से ज़्यादा गंभीरता से लोगों और घर में थोड़ा बहुत तनाव भी पैदा होगा। जिंदगी की भाग दौड़ में आप खुद को खुशनसीब खुशनसीब पाएंगे, क्योंकि आपका जीवन साथी जो है सहयोगी और मददगार रहेगा। बिना किसी को अवगत कराए ही आज आपके घर में किसी दूर के रिश्तेदार की एंट्री हो सकती है, जिसके कारण आपका समय खराब हो सकता है। बढ़िया खाना, रोमानी पल और जीवन साथी का साथ, यही खास है आज। तो अब बात करेंगे आज के उपाय की। आज कौन सा उपाय करें कि सोने की चैन को सोने की चैन जो है पेट तक स्पर्श करती हो धारण करना स्वास्थ्य की दृष्टि से आपके लिए अच्छा होगा। बात करेंगे कर्क राशि के जातकों की, तो कर्क राशि के जातक जो हैं आपका हंसमुख स्वभाव दूसरों को खुश रहे रखेगा। अगर सफ़र कर रहे हैं तो अपने कीमती सामान का विशेष आपको ध्यान रखना है। अगर आप ऐसा नहीं करते तो सामान के चोरी होने की संभावनाएं हैं। जो लोग आपके करीबी हैं वे आपका गलत फ़ायदा आज उठा सकते हैं। आपके जहन में काम का दबाव होने के बावजूद आपका प्रिय आपके लिए खुशी के पलों को लाएगा। सेमिनार और गोष्ठियों में हिस्सा लेकर आज आप कई नए विचार पा सकते हैं। आपका प्रेमी आपको पर्याप्त समय नहीं देता, यह शिकायत आज आप खुलकर उनके सामने कर सकते हैं। आज आप अपने जीवन साथी से काफ़ी आत्मीय बातचीत कर सकते हैं। आज आपको एक उपाय करना है कि लाल चूड़ियां व लाल वस्त्र जो है कन्याओं को दान देने से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। बात करेंगे singh rashifal की, तो singh rashifal के जितने भी जातक हैं कार्य क्षेत्र में जो है वरिष्ठों का दबाव और घर में अनबन के चलते आपको तनाव का सामना करना पड़ सकता है, जो काम में आपकी एकाग्रता को भंग करेगा। आर्थिक जीवन में आज खुशहाली रहेगी। इसके साथ ही आप कर्जों से भी आज मुक्त हो सकते हैं। पढ़ाई लिखाई में कम रुचि के चलते बच्चे आपको थोड़ा सा निराश कर सकते हैं। जाहिर तौर पर रोमांस के लिए पर्याप्त मौके हैं, लेकिन ऐसा बहुत कम समय के लिए है। कार्यालय में कोई आपको कुछ बढ़िया चीज़ या खुशखबरी आपको मिल सकती है। इस राशि के जातक आज के दिन अपने भाई बहनों के साथ घर पर कोई मूवी या मैच देख सकते हैं। ऐसा करने से आप जो है लोगों के बीच प्यार में इजाफा पाएंगे। आज आपको अपने जीवन साथी का दैवीय पक्ष देखने को मिल सकता है। आज आपको एक छोटा सा उपाय करना है कि गणेश या विष्णु जी के मंदिर में कांसे के कांसे के पात्र पे ज्योत दान देने से पारिवारिक जीवन जो है वह सुखमय होगा। कन्या राशि की बात करेंगे तो कन्या राशि के जातक जो हैं घर और दफ्तर में कुछ दबाव आपको गुस्सैला बना सकता है। आपकी मनोकामनाएं दुआओं के जरिए पूरी होंगी और सौभाग्य आपकी तरफ आएगा और साथ ही पिछले दिन की मेहनत भी आज आपकी रंग लाएगी। जितना आपने सोचा था आपका भाई जो है उससे ज़्यादा मददगार आज साबित होगा। आज आप कोई दिल टूटने से बचा, आज कोई आपको दिल टूटने से बचा सकता है। नए शुरू की गई योजनाएं जो हैं, परियोजनाएं उम्मीद के मुताबिक जो है परिणाम नहीं देंगे। अगर आप लंबे समय से अपने जीवन में किसी रोचक चीज़ के होने का इंतजार कर रहे थे तो निश्चय ही आपको उसके संकेत आज दिखाई देंगे। यह दिन आपके जीवन में बसंत काल की तरह होगा, रोमानी व प्यार से भरा, जहां सिर्फ आप और आपका जीवन साथी साथ में हो। आपको एक छोटा सा उपाय आज करना है कि हल्दी की गांठ जो है केसर, हल्दी की गांठ, केसर, पीला चंदन, पीली दाल का अधिक सेवन करने से आपका स्वास्थ्य आज बेहतर होगा।
अब बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तो तुला राशि के जितने भी जातक हैं, आज आप में आज चुस्ती फुर्ती देखी जा सकती है। आपका स्वास्थ्य जो है आज पूरी तरह से आपका साथ देगा। ग्रह नक्षत्रों की चाल आपके लिए आज अच्छी नहीं है। आज के दिन आपको अपने धन को बहुत सुरक्षित रखना चाहिए। घर बदलने के लिए आज बहुत बढ़िया दिन है। आज आप कोई दिल टूटने से कोई आज आपको बचा सकता है। दफ्तर में अपनी गलती स्वीकार करना आपके पक्ष में जाएगा, लेकिन इसको इसे सुधारने के लिए विश्लेषण की ज़रूरत है। आपकी वजह से जिसे नुकसान हुआ हो उससे माफ़ी मांगने की ज़रूरत है। याद रखिए कि हर कोई गलती करता है, लेकिन केवल बेवकूफ़ बेवकूफ़ ही उन्हें दोहराते हैं। परिवार की ज़रूरतों को पूरा करते करते आप कई बार खुद को वक्त देना भूल जाते हैं, लेकिन आज आप जो है आ, जो है आज आप अपने को वक्त देंगे और आज वक्त आप अपने लिए निकाल पाएंगे। आपका जीवन साथी आपको पाकर खुद को खुशनसीब समझता है। इन पलों का भरपूर आपको उपयोग करना है। आपका आज का छोटा सा उपाय है कि प्राय स्त्री के प्रति जो है नज़रें साफ रखने से आर्थिक उन्नति आपकी होगी। बात करेंगे virshcik rashifal के जातकों की। virshcik rashifal के जातक जो हैं थोड़ा विश्राम करें और काम के बीच बीच में जितना हो सके उतना आराम भी करते रहें। आपको मेरी सलाह है कि शराब, सिगरेट जैसी चीज़ों पर आप पैसा खर्च बिल्कुल ना करें। ऐसा करना आपके स्वास्थ्य का को तो खराब करता ही है, आपकी आर्थिक स्थिति भी इससे बिगड़ती है। अपनी नई परियोजनाओं के लिए अपने माता-पिता को विश्वास में लेने का सही समय है। आज आपका प्रेमी अपने मनोभावों को आपके सामने खुलकर नहीं रख पाएगा, जिसकी वजह से आपको खिन्नता होगी। अगर आपको लगता है कि आप दूसरों की मदद के बिना महत्वपूर्ण कार्य कामों को कर सकते हो तो आपकी सोच काफ़ी गलत है। अपने समय की कीमत समझें। उन लोगों के बीच रहना जिनकी बातें आपकी समझ में नहीं आती हैं, उन उनके बीच में रहना आपके लिए गलत है। उनके बीच में आपको नहीं रहना है। और आज का जो आपका छोटा सा उपाय है, पीले चावल बनाकर गरीबों में बांटने से आर्थिक स्थिति आपकी सुधर सकती है। अब बात करेंगे धनुराशि के जातकों की। आ, धनुराशि के जातक जो हैं, आपका हंसमुख स्वभाव दूसरों को आज खुश रखेगा। जो लोग शादीशुदा हैं उन्हें आज अपने बच्चों की पढ़ाई पर अच्छा खासा धन खर्च करना पड़ सकता है। परिवार की किसी महिला सदस्य की सेहत की चिंता की वजह बन सकती है। खुशी के लिए नए संबंध की प्रतीक्षा करें। आज आपको फायदा हो सकता है, बशर्ते आप अपनी बात भली भांति रखें और काम में लगन व उत्साह दिखाएं। चीज़ों और लोगों को तेजी से परखने की क्षमता आपको दूसरे से आगे बनाए रखेगी। आपके जीवन साथी के लम्बों की जीवन साथी के जो लम्हों की मुस्कान पल भर में आपका सारा दर्द गायब करने की काबिलियत रखता है। आपका छोटा सा उपाय है कि घर में रखी जो फटी हुई पुस्तकों को दुरुस्त कर लेने से पारिवारिक जीवन अच्छा चलने लगता है, पारिवारिक जीवन अच्छा चलेगा। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि मकर राशि के जातक जो हैं, आपकी उम्मीद एक महक में भरे हुए खूबसूरत फूल की तरह खिलेगी। दिन चढ़ने पर वित्तीय तौर पर सुधार आएगा। तल्ख बर्ताव के बावजूद आपको जीवन साथी का संयोग मिलेगा। मोहब्बत और रोमांस आपको खुश मिजाज रखेंगे। कार्य क्षेत्र में लोगों का नेतृत्व करें, क्योंकि आपकी निष्ठा आगे बढ़ने में मददगार सिद्ध होगी। घर से बाहर निकलकर आज आप खुली हवाओं में टहलना पसंद करेंगे। आज आपका मन शांत होगा, जिसका फायदा आपको पूरे दिन भर मिलेगा। काफ़ी वक्त बाद आप और आपका जीवन साथी एक शांत दिन के साथ में, शांत के, के साथ में दिन बिता सकते हैं। पर जब कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, सिर्फ प्यार हो, इसलिए इस प्रकार से आप शांत दिन बिता सकते हैं। उपाय क्या है कि पारिवारिक जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए घर में कभी भी कबाड़ इकट्ठा न होने दें। अब बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की, तो आज के दिन जो है कुंभ राशि के जातकों के लिए आज के दिन किए गए दान पुण्य के काम जो हैं आपको मानसिक शांति और सुकून देंगे। निश्चित तौर पर वित्तीय स्थिति में आज सुधार आएगा, लेकिन साथ ही खर्चों में भी इजाफा होता दिख रहा है। कोई ऐसा रिश्तेदार जो आपका बहुत दूर का दूर रहता है, आज आपसे संपर्क कर सकता है। अपने प्रिय की पुरानी बातों को माफ करके आप अपनी ज़िंदगी में सुधार आज ला सकते हैं। ऐसे लोगों के साथ जुड़ें जो स्थापित हैं और भविष्य के रुझानों को समझने में आपकी मदद कर सकते हैं। अगर आप लंबे समय से अपने जीवन में किसी रोचक चीज़ से के होने का इंतजार कर रहे हैं तो निश्चय ही आपको उसके संकेत दिखाई देने लगेंगे। आज आपके वैवाहिक जीवन में सबसे अच्छे दिनों में से एक हो सकता है। आज आपको उपाय क्या करना है कि रात को ओम का उच्चारण 28 बार धीरे धीरे करना है, जिससे मन शांत होगा और पारिवारिक सुख भी आपका बढ़ेगा। बात करेंगे मीन राशि के जातकों की। मीन राशि के जितने भी जातक हैं, अपने स्वास्थ्य को लेकर ज़्यादा चिंता न करें, क्योंकि इससे आपकी बीमारी और बिगड़ सकती है। आज आपको बेवजह पैसा खर्च करने से खुद को रोकना चाहिए, नहीं तो ज़रूरत के समय आपके पास पैसों की कमी हो सकती है। घरेलू काम थका देने वाला होगा और इसलिए मानसिक तनाव की वजह भी बन सकता है। आपका महबूब आज आपको बड़ी खूबसूरती से कुछ खास करके चौंका सकता है। आज आप जो है निश्चित तौर पर ऐसे लोगों से मिलेंगे जो आपके करियर में मददगार साबित होंगे। अपने जिगरी यारों के साथ आज आप खाली समय का आनंद लेने का विचार बना सकते हैं और आपका जीवन साथी आपको प्यार का एहसास देना चाहता है, उसकी आज आपको मदद करनी है। आज का उपाय है कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए हरी ज्वारा का दान करें और वह गाय को आप खिलाएं। तो हमने आज के mesh rashi से लेके मीन राशि के जातकों की बात करी। तो आज का जो dainik rashifal है mesh rashi से लेके मीन राशि तक के जातकों का, वह राशिफल आपको बताया। तो हमारे प्रतिदिन के dainik rashifal देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और वीडियो को अंतिम तक अवश्य देखें। जितने भी आपके पास जितने भी मित्र हैं, इष्ट मित्र हैं, सबके साथ हमारे इस वीडियो को शेयर करें। माँ भगवती के आशीर्वाद से, चंद्रवदनी के आशीर्वाद से आपका दिन मंगलमय हो, आनंदमय हो। पुनः कल फिर dainik rashifal के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय श्री राधे, जय माँ चंद्रवदनी, हर हर महादेव।